चतुर्थ अध्याय नारदव बाच इत्युक्ता भगवान कृष्णह सफरे तुल्यरूप ध्रुक ख्यात्प पतांच लोविंध्य वासिनक अस्य पस्यसा आसंता काली एका दसी आस्विन सुक्ल म्रुगरासी जख्यधनिस्ठा पुन्यकाला सर्वमंगला जोगे चला मिनस्वरूप सिंधुनिरे प्रवेसा हुए जे जाहारे मुहि होई भी मत्स्यरूपी नदि सरित सिंधु व्यापी खोजी मारिवे बेदचुर थाओ संसय करेदूर हरियादे ससीरे घेनी ब्रम्हा संकर सुर मुनी बिविध मिन रूप धरी प्रवे सहेले लून बारी एथु अंतेजे सुन सती ए आदियो बतार किर्ती कस्यप नामे तप चारी बिंध्यपर्वते बास करी 27 स प्रति आसे रोही जे थिले चोतुर मासे सहताने सरोस्वती नदी बिंध्यपर्वते मुलु भेदी दखिन सागरो गामीनी से जोले प्राह्त असनानो मुनी अनो उदयोस नानो सारी सुर्जय प्रकासे संध्या करी देबता पित्रु आबाहने संतो सकरी जोलो दाने आद बीचारी महारुशे ए मिन मान भये आसी समरमु र कृस्थले जोतने रुख रखी भी कमंडौले ए मन्त बीचारी मन र रुखी ले कमंडौले निरे पुने प्रवेस जोले जाई सेमीन कमंडौलест थाई ०ाक ही राखता पसिलोए जे शनकीन कमंडौल उत्सर्गे दिशे मरो काये मुने उपुजे महाभो ये सारो सगोने देखी नेवे तुमते रख भलो ठाबे पुने कस्यब महारूसी सेमीन कुपरे निवेशी तोहीं पुरिला कले बरो ता देखी मरी चीकुमरो मत्यकु उद्धारी तुरित सन्नी देथिला जे सरित तहीं प्रवे सन्ने इकला सेमीन सरिते बढ़िला देखी आश्चर जत पचारी बहुत अभी प्रठुल करी मिनकु धरी धर्म बले मिलिला सरो बर जले तहीं नहीला जहीं ठाव मिनडा कई रख जीव सुने भी स्मय विप्रगाण मने सुमरी नारायाण मिनकु सरो बरुने गभीर नदी मारगे थोई तहीं पूरिला मिनकाया विप्रे न जाने विष्णु माया बेदब चने स्तुति गाये मस्यकु सिंधु जले ने देबंक हीते दोई तारे सागरे विश्वरुप धरे सुबर्न मया मत्स्य रोही रुपकु प्रती तुल्य नाही रंग लुचने देह सुभा जे सने कालक अरक प्रभा रंग धर रंग प्रुष्ठ मेरु समाने महामोट गिरे सद्रु सपुच्छ मान गर्जने आब्रुत गगन धरनी हुए टल मल सिंधु उछुली लंगे कूल निस्वास पवन बतासे पवने उडिले आकासे ग्रोहनो ख्यात्र मेघमाले रोहिनो पारियों तराले लुचिले अती उर्दो देशे बोये कंपांती दोस दीशे समुद्र पोसी महामीनो चोहती करोई गर्जनो उत्संग दीशे कोलेबरो तोड़ागे जे सने मुंदारो जलो धिते सनो कुमोते रोहिला मत्स्य इंदु होईला जलो सुन्य सुखिदी संती सर्वमिन ताहां कमध्य संखा सुरत देखि आनंद चक्रधर तक्षणे निज रूपधरी निगम चुर बंदी करी मिलेले बदरी का बने दैत्यकंपई भयमने गुबिन्द तार भुजधरी बदने बदन संचारे पवन पूर्ण कले अंगे तक्षणे संखा तनु भांगे मान्स सोडित चर्म केश उडि पडिले नाना देश ताजी बल भीला मुकती रहिला आश्रे करी अस्थि देखी संतो सबन माली घेनीले बाम करे तोली मध्यरे कले कम्भुस्वर धनी सुभिलाती निपूर सबद सुने सुर गण सन्नी धे मिलीले तक्षण गप्यजे थिले देव चोरी तक्षणे निजरू पधरी सात्र सहिते इतिहास मिलीले नारायन पास देखी सानंद लख्मिनाहा ब्रह्म्हांकु समर पिले ताहा बिधाता थाई निजपद संसारे उदे कले बेदा पुनी बिष्णु कुत समने पुजीले बदरी का बने जगना थंक मन तोसे रचिले बिष्णु एका दोसे सीब सहिते सुरगने जनाई गोविंद चरने बलंती सुन पदम मुख तुम्भ प्रसादे आंभ दुख सरीरु दूर होई गला सागर सुत तहु मला एतुम्भ दूर लभ किरती प्राणिंकी देई सद गती सेबन काले भगवान आम्भन कु होईले प्रसन्न आरे कदीन अभतरी सागर मिन रूप धरी बेद उधरी देत्यनासी असे सजन मनतोसी एते दूर लभत हुँ जात जे दिनु हेला महा ब्रत दोसमेति थी आदी कोरी द्वादोस मध्य ब्रत चारी मध्य दिवस उपवासी ब ब्रत करी बेका दसी बेनी पक्षरे बेनी भार ब्रत पाली बे शुर नर संकल पे तुम्भ नाम चिन्ति खंडी बे त्रिगुन विपती अन्तेल भीबे तुम्भ पूरी एमनत आज्ञादे बाहरी सुने संतोस दयानी दिवोहीले ब्रत हे उसिद्धी एमनते भुले तहु प्रयोग तिर्थे जाई मिले, पवित्र जोले स्नान गरे, बेगे पुझी ले दोई तारे, ब्रह्मा कोहिले सुन ब्रते, सर्वद्रे भूंक शनमते, कार्तिक मास आगमने, जौनाई विस्ट्न सन्नि धाने, बलंतिये कार्तिक मास तुम्भे करीब जोले बास जेबन जौन, प्रातो कालेस्नान करी वजाई जोले नियमेहेब ब्रतचारी हविस्ट अन्न भोग करी पाईब परम मुकती एया ज्ञादी अलक्मिपती हेऊ बोईले नारायोन सुने संतोस शुरगण पुने से ठारू विजे करी मिली ले भाराणोसी पुरी सस्ताने सिव पुझा करी भ्रम्हान कु चाहिन अरो हरी बलंती सुन बेदा बोरो एतीनी खेत्र प्रियमरो प्रयाग बदरीका कासी जे बनय जोन एथे आसी तिर्धे सनाहानो करी खेत्रे जेबे रही वदिने मात्रे ताहांकुन दन्रिवो जमो, अन्ते देशे जिवो मरधामो, एमन्तो आज्ञापरो माने, बिधाता कोहिले पुराणे, कार्तिक ब्रतो एका दोसी, महीमा कोहिले बिशेसे, संसार जननकु निस्तारी, जे जाहा पूरे बिजे करे, कथा प्रसंगे नारायोनो, कोहिले पवित् प्रकास पद्म मुखु जेनू, पद्म पुराण नाम तेनू, उत्तर खंड जे महीमा, सुने संतो ससत्य भामा, तांक बल्लब पाज तले असे सभक्त जन मेले, नमई महा देवदास दया सागर पित बासौ। इती श्री पद्म पुराण उत्तर खंडे, कार्तिक महात्म्य मत्या वतार महीमा कथने, बेद चोर संखा सुर बधो, नाम चतुर्थ अध्याय ह।